नमस्कार, 1 April से हमारे देश में काफ़ी कुछ बदलने वाला है दोस्तों। वित्तीय वर्ष शुरू होने से पहले काफ़ी कुछ बदलाव होने वाला है। जैसे कि आपको बता दें कि पैन कार्ड, ईपीएफ, पुरानी चेकबुक को लेकर कल से नियम बदल जाएंगे और साथ में हवाई जहाज़ का सफ़र भी महंगा होने वाला है। तो दोस्तों आइए एक एक करके आपको बताते हैं कि क्या-क्या बदलने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं पैन कार्ड। आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं कराते हैं तो कल से आपका पैन कार्ड निष्क्रिय कर दिया जाएगा, इसलिए आप पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करा लें। अगर ऐसा नहीं कराते हैं तो 1000 पेनाल्टी देना पड़ेगा दोस्तों। अब बात करते हैं चेकबुक, यानी कल से यानी वित्तीय वर्ष से शुरू होने से यानी Dena bank, Vijay bank, corporation bank, oriental bank of commerce, Andhra bank, united bank और इलाहाबाद बैंक पुरानी चेकबुक मान्य नहीं होंगी। इन सभी बैंकों का विलय हो गया है, इन बैंकों का दूसरे के साथ मर्ज हो गया है, तो इन बैंकों को अपने ग्राहकों को नई चेकबुक जारी कर दी गई है। हालांकि सिंडिकेट बैंक का चेकबुक 30 जून तक मान्य रहेगा। अब बात करते हैं इनकम टैक्स रिटर्न की। यानी निर्मला सीतारमण अपने बजट में कही थी कि 75 साल से बड़े उम्र को, को नागरिकों को अब टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, उनको इसमें राहत मिलने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों टीडीएस की। यानी 1 April से फ्रीलांस, technical सहायक जैसे नॉन सैलरीड क्लास के लोगों को ज़्यादा टैक्स देना पड़ सकता है। अभी इन लोगों की कमाई साढ़े सात फीसदी टी डी एस कट रहा है, जो अब दस फीसदी हो जाएगा। दूसरी तरफ आयकर की धारा दो सौ छः बी के तहत लोग जो रिटर्न नहीं भरेंगे उन्हें 1 April के बाद दोगुना टी डी एस भरना पड़ेगा। अब बात करते हैं ई पी एफ। ई पी एफ में नए रूल आ गए हैं, जैसे कि आयकर विभाग के नए प्रावधानों के मुताबिक 1 April से पीएफ में सालाना 2.5 लाख से ज़्यादा जमा, जमा पर मिलने वाले ब्याज पर टैक्स लगेगा। ठीक है, अब बड़ी बात यह है कि 2 लाख रुपए हर महीने से ज़्यादा वेतन पाने वाले लोग भी इसके दायरे में आएंगे। दोस्तों अब हुआ महंगा हुआ हवाई सफ़र। हवाई सफ़र के बारे में बात करते हैं। पहले नगर विमानन महानिदेशक ने एयरपोर्ट सिक्योरिटी फीस बढ़ा दी है। घरेलू यात्रियों के लिए एयरपोर्ट सिक्योरिटी फीस में 40 रुपये और अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के एक सौ चौदह दशमलव अड़तीस रुपये का इजाफा किया है। बढ़ी हुई नई दर 1 April 2021 से यानी 1 April के बाद जारी किए गए टिकटों पर लागू होंगे। एयरपोर्ट सिक्योरिटी फीस के करीब सभी यात्रियों से वसूली जाएगी। दोस्तों और 1 April से आपके वाहनों में एयर बैग्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो काफ़ी सेफ्टी है, उसे एक्सीडेंट में भी आपकी काफ़ी हेल्प करता है। इन नई गाइडलाइनों का जारी की गई है। दोस्तों कमेंट में ज़रूर राय दीजिएगा, क्या आप इन नियमों से संतुष्ट हैं कि नहीं हैं। दोस्तों thank you so much.